दोस्तों आपका स्वागत है आज के फ्रेश वीडियो में। आज मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपने WordPress blog को seo tool site में कन्वर्ट कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। तो दोस्तों अगर आपका एक सिंपल सा ब्लॉग है, इसके अंदर आपको काफ़ी सारे अलग अलग प्रकार के seo tools provide करते हैं, तो आज का वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। आज का वीडियो देखने के बाद आप अपने WordPress blog में काफ़ी सारे अलग अलग प्रकार के एसईओ टूल आपके विजिटर को प्रोवाइड कर पाएंगे, जिसके अंदर आपके विजिटर आपके ब्लॉग के अंदर आकर इसका जो पर्टिकुलर ब्लॉग है इसका onpage SEO check कर पाएंगे। इसके बाद यूआरएल से रिलेटेड काफ़ी सारे टूल्स हैं, कीवर्ड के रिलेटेड काफ़ी सारे टूल्स हैं। इस प्रकार के अलग अलग टूल आप अपने विजिटर को प्रोवाइड कर पाएंगे आज का वीडियो देखने के बाद, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो जैसे कि आपके सामने मेरा ब्लॉग ओपन है, इसके अंदर मैं कोड वगैरह प्रोवाइड करता हूँ। तो सिंपल मैं क्या कर दूंगा कि मेनू के अंदर कहीं पर ऑप्शन दे दूंगा free seo tool, इसके अंदर सभी प्रकार के टूल लिस्ट कर दूंगा। तो वहाँ जाके ब्लॉगर है वो एसईओ टूल का यूज़ कर पाएंगे और इसकी मदद से आपके ब्लॉग को थोड़ा ट्रैफिक भी मिल जाएगा। तो सिंपल चलिए चलते हैं डैशबोर्ड में। एक बहुत ही अच्छा WordPress का प्लगइन है, फ्री है बिल्कुल। इसके अंदर आपको just short code copy paste करना है तो आपका काम हो जाएगा। तो सिंपल आपको डैशबोर्ड में जाना है, प्लगइन में, इसके बाद ऐड न्यू प्लगइन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद सर्च के ऊपर जाना है, सिंपल आपको यहाँ पर लिखना है एसईओ टूल, इसके बाद आपको लिखना है साइबर 49। तो आपके सामने सबसे पहला जो प्लगइन आएगा इसको आपको इंस्टॉल करना है। इसके बाद एक्टिव कर दीजिए। तो प्लगइन यहाँ पर सक्सेसफुली एक्टिव हो चुका है। इसके बाद मेनू के अंदर आपको ऑप्शन मिलेगा seo tools, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद इसके अंदर दूसरा ऑप्शन है seo tools का, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखिए सिंपल सा प्लगइन है, बस आपको यहाँ से जो इसका शॉर्ट कोड कॉपी पेस्ट करना है आपके पेजेस के अंदर, तो वहाँ से फ्रंट एंड के अंदर ऑटोमेटिकली seo tools add हो जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर आपको देखने लगे काफ़ी सारे टूल इसके अंदर अवेलेबल हैं, ये एक, इसके बाद दो तीन, इस तरह से इसके अंदर काफ़ी सारे टूल्स अवेलेबल है। इसका शॉर्ट कोड आपको नीचे मिलता है, बस आपको इसको आपके पेज के अंदर कॉपी पेस्ट करना है, तो वहाँ पर आपके विजिटर को एसईओ टूल शो हो जाएगा और ये पर्टिकुलर टूल को यूज़ कर पाएंगे आपके ब्लॉग के अंदर। तो सिंपल हम क्या करते हैं, सबसे पहले जाते हैं पेजेस में, इसके बाद ऑल पेजेस में। यहाँ पर जितने भी जो टूल है इसके हिसाब से आपको आपके पेजेस बनाने होंगे। तो सबसे पहला टूल यहाँ पर जो है वो है on page SEO checker. Simple यहाँ से कॉपी कीजिए, ऐड और न्यू पेज के ऊपर आप क्लिक कीजिए। यहाँ पर टाइटल ऐड करेंगे onpage SEO checker. इसके बाद सिंपल आपको करना कुछ नहीं है, ये जो शॉर्ट कोड है इसको यहाँ से कॉपी कीजिए, प्लस के आइकन के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको सिंपल शॉर्ट कोड फाइंड करना है, यहाँ पर शॉर्ट कोड पेस्ट कर दीजिए। अगर आपको कोई डिस्क्रिप्शन लिखना है ये टूल के बारे में तो यहाँ पर आप लिख सकते हो। अभी यहाँ पर सिंपल हम क्या करते हैं, इसको पब्लिश कर देते हैं, पब्लिश बटन के ऊपर क्लिक करके। तो यहाँ पर आपको देखा जाएगा ये एरर आ रहा है, लेकिन ये जस्ट एरर शो हो रहा है, बाकी हमारा पेज सक्सेसफुली पब्लिश हो चुका है। तो इसको यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिंपल WordPress के डैशबोर्ड में जाएंगे और पेजेस के अंदर में आपको देखा तो देखिए पेज सक्सेसफुली पब्लिश हो चुका है। तो ये टेम्पररी कुछ एरर आ रहा है जेसन फाइल का। सिंपल हम फिर से एक और पेज ऐड करेंगे। यहाँ पर सिंपल दूसरा जो टूल है कीवर्ड मल्टीप्लायर, सिंपल इसको कॉपी करेंगे, टाइटल ऐड करेंगे और यहाँ पर इसका शॉर्ट कोड ऐड कर देंगे। मैं आपको यहाँ पर दो तीन टूल ऐड करके दिखाता हूँ कि ये किस तरह से वर्क करते हैं। शॉर्ट कोड सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर पेस्ट करेंगे और पब्लिश बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए ये जो पेज सक्सेसफुली पब्लिश हो चुका है। फिर से जाएंगे ऑल पेजेस में, ऐड न्यू पेजेस के ऊपर क्लिक करेंगे। इस बार बल्क यूआरएल चेकर ये टूल हम ऐड करेंगे, टाइटल, इसके बाद यहाँ पर ये हमारा शॉर्ट कोड और सिंपल यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, इसको भी पब्लिश कर देंगे। इसके बाद लिंक स्पाइनर कॉपी करते हैं, यहाँ पर ये पेज को पब्लिश कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए फिर एरर आया है, लेकिन ये page file merge successfully publish हो चुका होगा, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो इतने टूल हमने ऐड कर दिए हैं। इसके बाद जाएंगे सिंपल हम अपीयरेंस में, इसके बाद मेनू में जाएंगे, यहाँ पर एक कस्टम लिंक ऐड करेंगे। यहाँ पर लिखेंगे हैश, इसके बाद लिंक टेक्स्ट के अंदर यहाँ पर लिखेंगे SEO, इसके बाद टूल्स और इसको ऐड कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर से इसको कोड के ऊपर ऐड कर देंगे, ये हो गया। इसके बाद पेजेस के अंदर जाएंगे, व्यू ऑल पेजेस, यहाँ पर जो हमने टूल ऐड किए हैं ये सभी टूल को यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेंगे। इसके अंदर और भी काफ़ी सारे टूल हैं, इसको आप ऐड कर दीजिएगा। यहाँ पर हमने ऐड कर दिया है, तो फिर से यहाँ पर इसको लेकर आना होगा यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर ये इसको हम सब मेनू कर देंगे इस तरह से, ये सबसे पहला टूल। इसके बाद फिर से यहाँ पर इसको होम के बाद ऐड कर देंगे और इसको सिंपल हम सेव मेनू के ऊपर क्लिक करेंगे। मेनू सक्सेसफुली सेव हो चुका है। इसके बाद सिंपल अब हम क्या करेंगे, ब्लॉग को एक बार रिफ्रेश करेंगे। यहाँ पर आपको देखा जाएगा SEO टूल का ऑप्शन आ चुका है और इसके अंदर इतने सारे टूल्स अवेलेबल हैं। तो इसको हम यहाँ पर दूसरे ब्राउज़र में ओपन करते हैं।
जहाँ पर मैं एडमिन लॉगिन न हूँ, एडमिन लॉगिन नहीं हूँ। यहाँ पर एसईओ टूल के ऊपर क्लिक करेंगे। सबसे पहला टूल है हमारा onpage seo checker, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको देखा जाएगा ऑटोमेटिकली आपके ब्लॉग के अंदर ये टूल ऐड हो जाएगा, आपको किसी भी प्रकार का कोड करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर आपको जिस जो भी ब्लॉग का on page SEO check, on page SEO check करना है, इसका लिंक वहाँ पर आपको पेस्ट करना है। जैसे कि हमारा एक ब्लॉग है W P mesh dot com, ये ब्लॉग का अगर मुझे onpage seo check करना है तो यहाँ पर लिंक पेस्ट करना है, फुल यूआरएल रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है। ये कम्प्लीटली आपके ब्लॉग के अंदर ही टूल वर्क करेगा। देखिए जैसे हमने बटन के ऊपर क्लिक किया, यहाँ पर लोडिंग हो रहा है। यहाँ पर आपको देखा देगा समरी आ चुकी है वेबसाइट की। अब यहाँ पर ये जो टूल है वो आपको डिटेल में बताएगा कि आपके ब्लॉग के अंदर onpage SEO में क्या-क्या गलती है। तो जैसे कि यहाँ पर तीन नोटेबल इश्यू, इसके बाद एट वर्थ रिव्यू, इसके बाद ट्वेल्व करेक्ट, इसके बाद मतलब कि इसके अंदर कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इसको आप यहाँ पर रिव्यू कीजिए और यहाँ पर आपको इसको नोट करके जो भी इशू इसको आपको सोल्व करना होगा। तो यहाँ पर नीचे सभी प्रकार की डिटेल आपको डिटेल में मिल जाएंगी, लाइक टाइटल टैग सही है, इसके बाद डिस्क्रिप्शन भी है, कीवर्ड नहीं है। जो ये ब्लॉग के अंदर मेन पेज के अंदर जो हमारा फ्रंट पेज होता है इसके अंदर कीवर्ड नहीं है, एच वन नहीं है, इसके बाद एच टू है। तो इसके बाद यहाँ पर ये रिव्यू टैग है, रोबोट्स फाइल फाउंड है। इसके बाद यहाँ पर आपको देखा जाएगा काफ़ी सारे इसके अंदर प्रॉब्लम है, इसको हमें फिक्स करना होगा। यहाँ पर आपको सभी प्रकार की डिटेल दिखाई देंगे। तो काफ़ी जो अच्छा ये सबसे पहला जो टूल है वो आपको डिटेल में यहाँ पर इंफॉर्मेशन ला कर देता है। और यहाँ पर आपको देखा जाएगा खास बात ये टूल की ये है कि कहीं पर भी क्रेडिट नहीं है कि ये प्लगइन की वजह से जो ये टूल आपके ब्लॉग के अंदर है, आपको यही लगेगा कि ये टूल आपने खुद यहाँ पर बनाया है। तो ये टूल इस तरह से वर्क करेगा। इसके बाद हम जाते हैं simple SEO tools bulk URL checker, इसको हम ओपन करते हैं। यहाँ पर आपको देखा जाएगा सिंपल आप यहाँ पर दो तीन यूआरएल लिखकर इसको चेक कर सकते हो हम, जैसे कि सबसे पहला यूआरएल, इसके बाद हमारा दूसरा ब्लॉग है, हमारे खुद के ब्लॉग को हम चेक करेंगे। ये दूसरा यूआरएल सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको देखा जाएगा ये जो टूल है वो किस तरह से वर्क करता है, इसका वर्क क्या है। इसके लिए आपको यहाँ पर जो इसका डैशबोर्ड है, मतलब कि प्लगइन जो भी आपने यूज़ किया है टूल्स, तो अभी हमने यूज़ किया है यूआरएल चेकर, तो यहाँ पर आपको देखा जाएगा बल्क यूआरएल चेकर। तो इसका काम क्या है, यहाँ पर आपको देखा जाएगा कि ये टूल की वजह से, ये टूल की मदद से आप अपने सर्वर का रिस्पॉन्स चेक कर सकते हो कि आपका सर्वर लाइव है, डाउन तो नहीं है वगैरह। तो ये टूल काफ़ी हेल्पफुल आपको रहेगा। इसके बाद SEO टूल के ऊपर क्लिक करेंगे।
मर्ज फाइल है। ये टूल की मदद से आप दो फाइल को मर्ज कर पाएंगे, सी एस वी या तो टेक्स्ट फाइल। सिंपल यहाँ पर चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके आप दो फाइल को यहाँ पर अपलोड कीजिए, ये आपके दो फाइल को मर्ज कर देगा। इसके बाद यहाँ पर आपको देखा देगा कीवर्ड मल्टीप्लायर टूल है। इसके बाद लिंक स्पाइनर, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, देखा आपको यहाँ पर दिखाई देगा कीवर्ड लिस्ट मल्टीप्लायर। तो इसके अंदर आप यहाँ पर अलग-अलग कीवर्ड की लिस्ट करोगे, इसको ये इसका आपको अलग-अलग कॉम्बिनेशन इसको मर्ज करके दिखाएगा। लाइक यहाँ पर हम लिखते हैं एसईओ, इसके बाद ब्लॉग, इसके बाद WordPress. यहाँ पर हम किसी भी प्रकार का जो लोकेशन ऐड कर देंगे। इतना करने के बाद यहाँ पर आपको देखा ऐड पार्स मैच, इसके बाद simple create list of keyword के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको देखा देगा काफ़ी सारे कीवर्ड की लिस्ट आपको ये बनाकर देगा। यहाँ पर आपको देखा देगा और भी टूल है, इसका आप यूज कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। एनालिटिक्स स्पैम फिल्टर टूल, इसके बाद गूगल सर्च फाइंडर, तो इस प्रकार के टूल इसके अंदर अवेलेबल है। ये सभी प्रकार के टूल बिल्कुल फ्री हैं, बिल्कुल फ्री है, तो आप अपने ब्लॉग के अंदर इसको ऐड कर सकते हो। ये जितने भी जो टूल है इसमें से most useful tool on page SEO checker रहेगा, क्योंकि ये काफ़ी अच्छा है और ये परफेक्टली आपके ब्लॉग के अंदर वर्क करेगा। यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो इस तरह से आप अपने WordPress blog को seo tool site में कन्वर्ट कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। I hope कि दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। साथों साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे हेल्पफुल वीडियो मिलते रहे। Thank you for watching.